Khadursahib, कुर्सी के लिए कोई इतना भी नीचे गिर सकता है क्या? ये बादलों ने साबित कर दिया कि उनकी गिरने की कोई लिमिट नहीं है। रुपया भी शायद कम तेजी से गिरेगा जितना नीचे तेजी से वो लोग गिर सकते हैं। अभी दो दिन पहले ही बादल साहब आए थे ना khadursahib पर, सुखबीर बादल बड़ा भाषणबाजी करके गए, बोले हम अमृतपाल के खिलाफ नहीं है लेकिन चुनाव लड़ने के खिलाफ हैं। पहले तो इन्होंने सरकार के साथ, जबकि सुखबीर सिंह बादल को किसको घेरना चाहिए था? मौजूदा सरकार को, उसके कामों के कारण घेरना चाहिए था, लेकिन वो पूरा का पूरा भाषण अमृतपाल के ऊपर खत्म करके गया है। अमृतपाल अमृतपाल, इससे अलग उसने कोई बात ही नहीं की। भगवंते पे कोई बात कर लेता, भगवंता तुम्हारी छत्तीस की जगह बेहतर नंबर बेइज्जती करता है, वहां पे तो जवाब दे नहीं सके। क्यों? क्योंकि वो भी सच बोलता है। इस मामले में बिल्कुल कहेंगे भगवंता जो बात बोल रहा है वो सच बोल रहा है तुम्हारे बारे में। अमली तुम, नशा बेचने वाले तुम, वो इल्जाम लगा रहा है, उसका तो जवाब दिया नहीं गया। अमृतपाल के ऊपर पूरा भाषण खत्म करके चला गया। सबसे पहले तो भगवंता बूचड़ की जो हरकत थी, दूसरा अमृतपाल सिंह खालसा खड़ा कर दिया। चलो उसने अपना फार्म उठा लिया, वापिस उठा लिया, कैसे उठाया, क्यों उठाया, वो तो अभी एक सस्पेंस बना हुआ है। लेकिन चलो फिर भी हमने बोला था अगर संगत के कैसे उठा लेता तो भी ठीक है, लेकिन अभी अमृतपाल के लिए मुसीबत खड़ी कर चुके हैं ये लोग। फार्म भरा गया, नामजदगी होगी, सब कुछ हो गया, अब मुसीबत खड़ी कर रहे हैं। मुसीबत खड़ी कौन कर रहा है? एक तो वल्टोहा। वल्टोहा का तो कहना ही क्या है भाई, इसको गर्मी गर्मी घर के अंदर रखो, किसी एसी के रूम में रख दो इसको, गर्मी चढ़ गई इसके दिमाग में। एक निर्दलीय उम्मीदवार है, इनके दोनों के वकील पहुंच गए कहाँ? इलेक्शन कमीशन के पास। इलेक्शन कमीशन के पास पहुंच गए जी अमृतपाल की नामजदगी कैंसिल करो, उसने गलत जानकारी भरी है पर्चे के अंदर। अब वो जानकारी क्या गलत भरी है उसने, वो जानकारी इलेक्शन कमीशन है वो तो पूछेगा भाई जानकारी क्या गलत भरी हो बताओ, क्योंकि हर एक जगह की एक अलग तरह की जानकारी होती है। ले जी उसने फोन नंबर गलत भरा है, फोन नंबर कौन सा गलत भर दिया, उसका दुबई का एक नंबर चल रहा है। अब कोई विदेश में है और वो अपने देश में आता है तो उसका नंबर तो चलेगा, क्या उसका नंबर यहाँ पे मान्य होगा? पहली बात, यहाँ का नंबर है वो उसने भर दिया और वो चल रहा है, चलेगा नंबर तो, बंदा ही तो अंदर है, नंबर थोड़ी ना अंदर है, नंबर तो बाहर होगा, वो तो चलेगा नंबर तो, और वो दुबई वाला नंबर उसने किसी साथी को दे दिया होगा। चलो ये बात भी होगी, नंबर का बहाना। दूसरी बात बोला जी इसने ईमेल एड्रेस नहीं भरा। ईमेल एड्रेस की इतनी महत्व होता है क्या वल्टोहा साहब? अगर इतना होता हो तो मेरी ईमेल आईडी बहुत बार उड़ी है, इतने बार उड़ी, सत्ताईस बार आईडी उड़ी थी मेरी दो हफ्ते में। करवा दो ना वापिस अगर ईमेल आईडी का इतना ही महत्व मानते हो तो। वो क्या था फिर, जीमेल आईडी तक उड़ा देते थे लोग। तो ये चीज़ें छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर। दूसरी चीज़ जो सबसे बड़ी बोल रहा है वल्टोहा साहब तो बोल रहा है बहुत बड़ा गुनाह है जो ये कर रहा है। अमृतपाल सिंह का प्रचार के लिए जो पेज चल रहा है ना, वो पेज क्यों चल रहा है? हद है यार इन लोगों की, इनकी तो बिल्कुल ही हद है। फिर बोले जी सबसे बड़ी बात यह है इनके परिवार वालों को या वकील को मिलने नहीं दिया जाता था अमृतपाल से। नोटरी पर साइन कैसे हुए?
या तो भाई इस वल्टोहा का दिमाग जा चुका है बिल्कुल ही, या ये मतलब ख़त्म हो चुका है, गर्मी के कारण ख़त्म हो चुका है। उसका परिवार भी मिलता था, उसकी वाइफ भी मिलती थी, उसकी वाइफ वहीं पे मिलती थी, उससे मिलती थी, उसका वकील भी मिल के आता था। वकील मिल के आया होगा तभी तो वकील ने घोषणा की होगी ना कि अमृतपाल सिंह चुनाव लड़ेगा। या मतलब हवा में बातें सुनता और हवा में ही कर लेता। अगर लोगों के बीच में ये रहता तो इसको पता लगता कि हाँ भाई मिलता है परिवार, परिवार उसे तीन बार मिल के आ चुका है। पहले जब वो भूख हड़ताल पर था, जो केस होया था, तब उसका परिवार मिलने के लिए गया था। जो तम्बाकू वाले हाथों से खाना बनाया जा रहा था, जिसका जो वीडियो बनाया था हमने कि तम्बाकू वाले हाथों से खाना बनाया जा रहा है, तब जाके चेक किया गया था, वो बात सच पाई गई थी। भूख हड़ताल पर बैठे थे तब संगत भी उससे मिलके आई है। ये तो परिवार की बात कर रहे हैं, पूरी संगत उससे मिलके आई है। एसजीपीसी वाले खुद गए हुए हैं, धामी साहब गए हुए हैं, धामी साहब बता देंगे उससे मिल पा रहे थे या नहीं मिल पा रहे थे। धामी साहब चुप क्यों बैठे हो, बोल क्यों नहीं रहे? मतलब इन लोगों को सिर्फ अड़ंगा अड़ना जिसका तो कैंसिल करो। इसलिए सिमरनजीत मान ने अपना कैंडिडेट खड़ा रखा था। अगर वहां से बचे तो अभी आगे आके रोड़ा अटका रहे हैं कि नहीं जी उसका तो कैंसिल होना, पर्चा कैंसिल होना चाहिए बस। ये मतलब हर हथकंडा अपनाएंगे, ये गिरने की हर एक हदें पार करेंगे, हर एक हद पार करेंगे। अमृतपाल ने जब सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर की कि मेरे को चुनाव के उसके लिए समय चाहिए, अपना पर्चा भराऊंगा, ये कराऊंगा, थोड़ा संगत से मिलाऊंगा, वो परमिशन नहीं मिली। उसमें बड़े खुश हुए, नहीं मिली परमिशन। लेकिन जब वकील जाकर, संगत जाकर उसका पर्चा भरवा लाई, नोटरी पर उसके साइन करवा के ले आई, तो इसको दिक्कत हो रही है, अब नोटरी पर साइन कैसे हुए? तो डिब्रूगढ़ जाना, डिब्रूगढ़ के जेल प्रशासन से पूछ कि इसकी नोटरी पर साइन कैसे हुए। प्रशासन से पूछना नहीं है, अड़ंगा अटकाना है बस, कैसे भी करके उसको चुनाव ना लड़ने दे। ताज़ा स्थिति क्या है? ताज़ा स्थिति ये है, जितने भी khadursahib सीट पर कैंडिडेट खड़े हैं, चाहे वो झाड़ू का है, चाहे वो फूल का है, चाहे वो हाथ का है, चाहे ये तराजू वाला वल्टोहा है, सबकी जमानत जब्त हो रही है। जमानत जब्त है सभी की। 101% अमृतपाल जीत रहा है, 101%। लेकिन ये लोग नहीं चाहते कैसे भी करके उसका पर्चा कैंसिल होना चाहिए। और सबसे बड़ी दिक्कत सरदर्द बना हुआ है वो बादलों के लिए। बादलों के लिए बहुत बड़ा सिरदर्द है वो। बादलों ने पहले तो भगवंते के साथ मिलके उसको चलो जेल के अंदर करवा दिया, भगवंता मिल गया, केंद्र सरकार मिल गई, बादल मिल गए, एक आदमी को रोकना था बस। नहीं तो हरसिमरत कौर बादल के उठाओ, विधानसभा के अंदर क्या बोलती थी, क्या केंद्र सरकार इसको नहीं रोक सकती, क्या राज्य सरकार इसको नहीं रोक सकती? अब तो रोक दिया, अभी भी क्यों दिक्कत हो रही है इनको? अब दिक्कत यह है कि वो चुनाव लड़ेगा। अब वो इनको इन्हीं की भाषा में समझाने के लिए आ रहा है। उसका बयान था, अमृतपाल का खुद का बयान था कि लड़ाई का तरीका भी बदली करना पड़ जाता है, तो अगले लड़ाई का तरीका बदली कर दिया। वो तुम्हारे को तुम्हारे तरीके से समझा रहा है तो तुम्हारे को तकलीफ होगी। असली तकलीफ कहाँ है पता है? बादलों को तकलीफ ये है, इनकी एक भी सीट नहीं आएगी, एक भी सीट नहीं आएगी तो इनका खाता क्लोज, इनको परमानेंट संगत घर बैठाना ही चाहती है। हाँ वो और है जो इसको, इसने जो पाठी सिंहों के ऊपर आरोप लगाए थे, वो तो पाठी सिंहों को इससे हिसाब किताब लेना चाहिए। सभी पाठी सिंहों को एक हो जाना चाहिए कि तूने कैसे बोल दिया कि सत्तर अस्सी परसेंट पाठी सिंह गुरु की बेअदबी करते हैं। झूठे मतलब गुटका साहब की कसम ये खा लेते हैं, वो भगवंता भी खाता है, ये भी खाते हैं। गुरु साहब की जो झूठी कसम खा सकता है तो आपको क्या लगता है वो पंथक हितैषी है? बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन अगर कोई पंथक हितैषी आ जाता सामने, सही तरीके से आ जाता है, इनके सामने आके खड़ा हो जाता है, फिर इनकी हालत ये हो जाती है, दो दो वकील, वल्टोहा का वकील और एक निर्दलीय का वकील इलेक्शन कमीशन के पास पहुंच गए, जी उसका पर्चा रद्द करो, वो चुनाव नहीं लड़ना चाहिए। अब इलेक्शन कमीशन क्या एक्शन लेता है, इसके एक्शन का तो कल पता लगेगा, लेकिन जनता का क्या रिएक्शन होगा, जनता को अब अपना रिएक्शन देना पड़ेगा। विशेष तौर पर khadursahib की जो जनता है ना, उसको रिएक्शन देना पड़ेगा। ये किस टाइप की रिपोर्ट लगा रहे हैं ये लोग, करना क्या चाह रहे हैं? ये जहां भी आते हैं ना, इनसे जवाब लो। वो निर्दलीय ना जो, उसको भी पकड़ो, आ जाए भाई तूने अपना वकील कैसे भेजा, क्या दिक्कत क्या थी? दिक्कत थी तो संगत को बताते ना, संगत को बताते। पंथक सीट है वो, इसलिए उसको पंथक सीट बोला जाता है। पंथक लोगों से बात करो ना, तुम इलेक्शन कमीशन में जा रहे हो, जब पर्चा उसका मंजूर हो गया तो फिर बचा क्या था? चुनाव प्रचार, चुनाव प्रचार में वल्टोहा ने देख लिया कि तेरी तो है नहीं, चार पर्ची नहीं तेरी, देख लिया बादलों ने भी, हाँ इसकी पर्ची चार नहीं आनी। क्यों बादल क्यों रोकेगा था सुखबीर बादल? इसलिए तो रोकेगा था। कभी ये सिमरनजीत मान के पीछे चल देते हैं, कभी अमृतपाल के पीछे चल देते हैं। क्या पंथक लोगों को पता नहीं उनको किसके पीछे चलना चाहिए? ये बताएंगे। मतलब ये जहां चाहे जिस तरह से चलाए, जैसे इन्होंने एसजीपीसी के ऊपर कब्जा किया हुआ है, ये हर एक जगह पे कब्जा करना चाहते हैं। इनकी एक भी सीट नहीं आएगी तो ये रोएंगे। यही हाल अगर झाड़ू का कर दिया पंजाब ने तो समझ लो पंजाब के अंदर बदलाव आ गया, आ गया पंजाब के अंदर बदलाव। ये सरकार का डर बता रहा है कि बदलाव आने जा रहा है पंजाब के अंदर। पंजाब में भी आ रहा है बदलाव, थोड़ा बहुत हरियाणा में भी आ रहा है, थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं, थोड़ा बहुत आ रहा है, लेकिन, लेकिन ये बदलाव बहुत जरूरी है। जब तक ये बदलाव नहीं आएगा ना, तब तक कोई फायदा नहीं है। इसलिए अपने है ना मजबूत रहना। ये हर हद तक गिरेंगे। अभी तो ये छोटी सी दिखाई है इन्होंने, ये पता नहीं कहां तक गिरेंगे। अभी तो भगवंते की चाल तो बाकी है। जब भगवंता पूरी केंद्र की पुलिस और इतने राज्यों की पुलिस लगा के एक बंदे को अंदर कर सकता है तो किस हद तक जा सकता है, सोच लेना। ये सबसे बड़ा बूचड़ है, इतना तो हम बता सकते हैं। सभी बूचड़ों की आत्मा इसके अंदर आई हुई है। इसके अंदर इस चीज से बचकर रहना, बहुत खास ध्यान रखना इस चीज का, क्योंकि अगर ध्यान नहीं रखा ना तो ये लोग कोई भी चाल खेल लेंगे। ये तो अभी तो इनकी चालों की शुरुआत हुई है, अभी तो एक जून दूर है, वोटिंग होनी है एक जून को, तब तक तो पता नहीं ये लोग क्या क्या करेंगे, क्या क्या। ध्यान रखना, आँख कान खुले रखना। और हाँ, इस बारे में आप लोगों की क्या राय है? क्या इलेक्शन कमीशन के पास इस, इस टाइप की रिपोर्टें देनी चाहिए इनको? जब पर्चा मंजूर हो गया, इलेक्शन कमीशन ने तो मंजूर किया है, तो फिर बचा क्या है? फिर ये लोग ऐसी रिपोर्ट क्यों लगा रहे हैं? इसके बारे में आपकी क्या राय है? अपनी राय जरूर रखना, आपकी राय का इंतजार रहेगा। सभी साथियों को राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों। Official Deepak Foji YouTube channel, बात हक और सच की करेंगे, हक सच की बात हम करेंगे। वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है। गज के आखो, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।